अगर आपका भी कोई भी LIC policy है जिसका किस्त आप अपने मोबाइल के माध्यम से घर बैठे जमा करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solutions. वैसे तो LIC policy जो है आप कितने भी माध्यम से जमा कर सकते हैं, जैसे पेटीएम हो गया, फ़ोनपे, वहाँ से भी हो जाता है। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि ऑफिशियल वेबसाइट जो LIC का ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से आप कैसे पेमेंट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट से LIC के प्रीमियम जमा करने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास जो है आपका पॉलिसी नंबर जो पिछला रसीद होगा उस पर लिखा होगा, इसके अलावा जन्मदिन भी लिखा होता है, तो वहाँ से देख सकते हैं। ये दो चीज़ के बिना आप जो है नहीं कर सकते। लेकिन सिर्फ आपके पास LIC का पॉलिसी नंबर ही है तो आप ऑफिशियल वेबसाइट से तो नहीं कर सकते, लेकिन किसी और वेबसाइट से जा कर के जो है ईजिली कर पाएंगे। तो मैं आपको ऑफिशियल को बता रहा हूँ, इसलिए दोनों चीज़ की ज़रूरत होगा। तो दोनों चीज़ है तो कैसे करेंगे वो मैं बताता हूँ। किस तरीके से आपका मोबाइल होगा उसमें आपको गूगल क्रोम ये दिखेगा। अगर यहाँ नहीं दिखे तो एक बार आप ऐसे करोगे तो इसमें आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं इस तरीके से दिख जाएगा। आपको सिंपल से इसको ओपन कर लेना है। तो ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है LIC लिख करके और सर्च कर लेना है। जैसे आप करेंगे पहला ही वेबसाइट LIC का आ जाएगा यहाँ पे इस तरीके से। तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जब वेबसाइट ओपन होगा तो वीडियो आपको दिखेगा, इसको आपको क्लोज कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑप्शन लिखा हुआ है ऑनलाइन प्रीमियम का भुगतान करें। आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस तरीके से पूछेगा, इसको आपको ओके कर देना है। आपको दो ऑप्शन मिलेगा। पहला ऑप्शन मिलता है क्विक पे का, मतलब तुरंत आप पेमेंट करें, और दूसरा ऑप्शन मिलता है कि अगर आपने कोई जमा कर रखा है तो वहाँ से रिसिप्ट जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो मान लो कि कभी पेमेंट करने के बाद आपको रसीद ना मिले या डाउनलोड करने की जरूरत हो तो यहाँ से कर सकते हैं। चलिए मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से करना है। तो हमें चूंकि पेमेंट करना है मैं आपको बता रहा हूँ, इसलिए आपको क्या करना है, क्विक पे वाला देख रहे हैं, इसी में आपको यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट का एक ऑप्शन आएगा। आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। जिसके बाद जो है इस तरीके से काफ़ी सारे ऑप्शन रहेंगे। यहाँ पे रिन्यू का, एडवांस प्रीमियम का, इस तरीके से काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको। चूँकि सिर्फ अपना LIC का किस्त जमा करना है इसलिए पहला वाला जो है चुन लेना है, ये वाला रिन्यू प्रीमियम, ये वाला आपको चुन लेना है और उसके बाद डन पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो है कुछ इस तरीके से खुल करके आएगा। यहाँ पे आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो है आपका पॉलिसी नंबर मांगा जा रहा है। यहाँ पे जो भी आपका पॉलिसी नंबर होगा वो आपको यहाँ पे देना है। जो हमारा LIC का पॉलिसी नंबर था वो मैंने यहाँ पे दे दिया है। और डेट ऑफ बर्थ कहा जा रहा है, यह आपको देना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो वो आपको यहाँ पे दे देना है। उसको आपको इस तरीके से लिखना होगा, जैसे पहले महीना लिखना होगा, अगर मान लो 3 तारीख होगा तो 03 लिखना आप। उसके बाद जो है जो महीना होगा, जो भी महीना, मेरा 7वां महीना है, मैंने 7वां दे दिया है। और इस तरीके से आपको दे देना है। जो भी साल होगा वो लिख देना है। तो यह डिटेल आपको देना पड़ेगा। उसके बाद नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी देना है। यह ईमेल आईडी आप कोई भी दे सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं हो, कोई जो रजिस्टर हो वही दो, कोई भी आप मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी यहाँ पे दे सकते हो। उसके बाद मोबाइल नंबर कहा जा रहा है, यह भी आप कोई भी दे सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि जो LIC में दिया हुआ वही दो, आपको जो भी आपके पास है वो आप यहाँ पे दे सकते हो। ओके, और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे नीचे देख सकते हैं सबमिट का बटन है, आपको सिंपल सा सबमिट पे क्लिक करना है। जिसके बाद कुछ इस तरीके से आएगा, इसको I agree पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। जब सबमिट करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से आएगा, आपको सिंपल सा इसको यस कर देना है।
जिसके बाद जो है नीचे देखेंगे तो यह नाम ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो एक बार चेक कर लेना कि आपका ही आया है, कुछ गलत ना हो। और यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा हुआ है कि ये रुपया जो है इंस्टॉलमेंट जाना बाकी है, तो जो भी आप पे बकाया होगा वो आपको यहाँ पे दिखा देगा, वो आपको पे करना होगा। अगर नहीं दिखाएगा तो समझ लेना कि अभी आपका जो है टाइम नहीं आया है पेमेंट का। ओके, बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते रहते हैं, तो उनके लिए ये चीज़ें है कि अगर नहीं दिखा तो समझ लो कि अभी आपका नहीं आया है, तो आपको अभी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, हमारा आया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं कि लिख दिया है कि इतना रुपये जमा करने के लिए मैं इसको पेमेंट कर रहा हूँ। उसके लिए प्रोसीड का बटन देख रहे हैं, सिंपल सा मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। जिसके बाद इस तरीके से आ गया है कि एक पॉलिसी है और यह पैसा जो है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है 18,195 रुपया, वो हमें पेमेंट करना है। तो मैं यहाँ पे चेक एंड पे पे क्लिक कर देता हूँ। जिसके बाद जो है ऑप्शन मिलेगा कि आप इन दोनों में से किसी भी पेमेंट गेटवे को इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आप इस्तेमाल करना चाहें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए मैं पेटीएम से ही चुन लेता हूँ। उसके लिए चेक एंड पे देख रहे हैं, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जिसके बाद जो है इस तरीके से ये ऑप्शन देगा कि यूपीआई से कर लो, अगर गूगल पे फ़ोन पे से करना हो तो आप इस पर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको सिलेक्ट जो है यूपीआई ऐप का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपके मोबाइल में ऐप होगा, जैसे गूगल पे, फ़ोन पे, जो भी होगा वो सारा ऑटोमेटिक ये डिटेक्ट कर लेगा। तो जब वो डिटेक्ट कर लेगा तो वो वाला ऐप जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं उसको चुन लेंगे। और आप सिंपल सा जैसे आप किसी को पैसे भेजते हैं तो जो आप पासवर्ड देते हैं उस तरीके से आपको अपना यूपीआई पासवर्ड देकर पेमेंट कर देंगे, आपका पेमेंट हो जाएगा। अगर आपको कार्ड से करना है तो आपको जो है सिंपल सा ये वाला चुनना है और इंटरनेट बैंकिंग से करना है तो यह चुनना है। तो इस तरीके से चलिए मैं ये वाला चुन लेता हूँ और मैं पेमेंट करता हूँ, चूँकि ऑफकोर्स मुझे कार्ड से पेमेंट करना है तो ये वाला मैं चुन लिया हूँ और यहाँ पे कार्ड नंबर अपना दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे कार्ड नंबर अपना दे दिया है। यहाँ पे एक्सपायरिंग मंथ और ईयर कहा जा रहा है, तो जो भी हमारा मंथ है वो मैंने यहाँ पे दे दिया है और यहाँ पे ईयर दे दिया है। यहाँ पे CVV code कहा जा रहा है, यह कार्ड के पीछे 3 अंक का होता है, तो वो मैंने यहाँ पे दे दिया है। तो इस तरीके से आप लोग को देना है और उसके बाद पे देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है पे करने का ऑप्शन, मैं इस सिंपल सा इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक OTP हमारे मोबाइल पे जाएगा, वो OTP हमें यहाँ पे देना होगा। तो मैंने OTP जो है जो हमारे मोबाइल पे आया वो मैंने दे दिया है और मैं यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दे रहा हूँ। इसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे आ गया है कि सक्सेसफुली यह पेमेंट हो गया है। देख सकते हैं payment successful, please do not refresh और क्लोज the, मतलब इसको बंद करने के लिए नहीं कहा जा रहा है क्योंकि यह ऑटोमेटिक जो है जो सेकंड चलता रहेगा उसमें यह ऑटोमेटिक वापस चला जाएगा। अगर आपको इतना देर वेट नहीं करना है तो इस पर भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन अब 1 सेकेंड रह गया तो मैं वेट कर लेता हूँ और कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करता हूँ। अब वापस जो है वो यहाँ पे ले आता है। आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड रिसिप्ट का ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे। देख सकते हैं कि इस तरीके से हमें ऑप्शन आ रहा है डाउनलोड करने का। मैं यहाँ पे सिंपल सा इसको डाउनलोड बटन पर क्लिक कर दूंगा, जिसके बाद जो है हमारे मोबाइल में ये डाउनलोड हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे ये डाउनलोड हो गया है। मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, तो देख सकते हैं कि यह इस तरीके से जस्ट जो है हमारा LIC का रसीद जो है यह आ गया है। तो इस तरीके से जो है आप घर बैठे खुद ही अपना LIC का जो प्रीमियम होगा वो जमा कर सकते हैं और रसीद जो है आपको तुरंत मिल जाता है। आप चाहे तो इस रसीद को प्रिंट करके रख सकते हैं, लेकिन वैसे ज़रूरत होता नहीं है।
ऑफकोर्स पुराने ज़माने में ये सब सारी चीज़ें होता था, लेकिन अभी नए ज़माने में कोई ज़रूरत नहीं है। आपके ईमेल आईडी जो देते हैं उस पर भी चला जाता है, तो वो आप सब दिन संभाल के रख सकते हैं अगर चाहे तो, लेकिन वैसे कोई दिक्कत है नहीं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी कन्फ्यूजन है या कुछ ऐसा हो जो आप जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके पूछें, मैं ज़रूर बताऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।